बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही इजी और सिंपल सा नेक का डिज़ाइन। तो चलो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने बुकरम ले लिया है और उसको मैंने इस तरह से फ़ोल्ड कर लिया है। फ़ोल्ड करने के बाद नेक की जो चौड़ाई है वो रखेंगे साढ़े तीन इंच और नेक की जो लंबाई है वो रखेंगे साढ़े सात इंच। तो पहला निशान साढ़े सात इंच पे लगाएंगे, दूसरा तीन इंच पे इस तरह से निशान लगा लेते हैं और अब हम इन निशानों को इस तरह से सीधा करेंगे। तो ऊपर से भी निशान जो है वो आपस में इस तरह से मिला लेते हैं और इसके बाद अब हम नेक को इस तरह से राउंड शेप दे देंगे। तो नीचे तीन इंच पे जो हमने निशान लगाया वहाँ पे भी ऐसे ही हम एक शेप देंगे और उसके बाद बाहर वाली साइड पे पौने इंच पे इस तरह से मार्क करेंगे। तो अब हम नेक की कटिंग कर लेते हैं। तो इसी दौरान चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखा करें, अगर अच्छी लगे उसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि मेरा आज का जो नेक का डिज़ाइन है वो आप सबको कैसा लगा। तो नेक की कटिंग जो है वो मैंने कर ली है और अब हम इस नेक को जो है वो फैब्रिक पे पेस्ट कर लेते हैं। तो नेक को जो है वो मैंने फैब्रिक पे पेस्ट कर लिया है और अब मैंने यहाँ पे गम स्टिक ली है ये वाली, और इस गम स्टिक को अब नेक के फैब इस तरह से बुकरम पे लगाएंगे और उसके बाद इसका एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको पेस्ट कर लेंगे। तो राउंड शेप में इसको इसी तरह से पेस्ट करेंगे। तो फैब्रिक मैंने इस तरह से पेस्ट कर लिया है और मैं अब हम इसके इस तरह से कट वर्क ये जो है नोक इसके ऊपर इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो थोड़ी सी मैंने सिलाई लगा ली है और अब हम इस सिलाई के ऊपर इस तरह से ये लूप्स जो है इसको स्टिच कर लेंगे। तो लूप्स को जो है वो मैंने स्टिच कर लिया है और अब हम इस तरह से इसको जो है इसका सेंटर करते हुए इस तरह से तय लगा लेते हैं और यहाँ पे सेंटर में कट लगा लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे शर्ट का फ्रंट ले लिया है और उसकी उल्टी साइड पे नेक को सेंटर में इस तरह से रखेंगे और इसके सेंटर में ही सिलाई पहली लगा लेते हैं। तो सिलाई जो सेंटर की है वो मैंने लगा ली है। धागे को कट करने के बाद अब हम बिल्कुल नेक के बुकरम के साथ साथ जो है वो सिलाई लगाएंगे।
तो नेक को मैंने सिलाई जो है वो लगा ली है और अब हम इसका एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसकी कटिंग कर लेंगे। फैब्रिक की कटिंग करने के बाद इसमें इस तरह से कट लगा लेंगे ताकि नेक को पलटने में आसानी हो। कट लगाने के बाद अब हम नेक को इस तरह से पलट लेंगे और इसके ऊपर अच्छी तरह से प्रेस कर लेते हैं। तो नेक को मैंने अच्छी तरह से प्रेस कर लिया है और अब मैंने अब यहाँ पे lace ली है और इस lace को अब इस तरह से नेक के नीचे रखेंगे और इसके ऊपर किनारे की जो है वो सिलाई लगा लेते हैं। तो ऐसे ही पूरी lace को जो है वो हम स्टिच करेंगे इसी राउंड शेप में। तो बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है, आप इस डिज़ाइन को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल इजी है और सिंपल सा डिज़ाइन है। तो lace को मैंने स्टिच कर लिया है और अब हम इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक कटिंग कर लेते हैं। और अब यहाँ पे मैंने ये वाला पर लिया है, इसको सुई धागे की मदद से स्टिच करेंगे। तो आज का हमारा ये जो नेक का डिज़ाइन है वो रेडी हो गया, बहुत ही खूबसूरत है और सिंपल सा डिज़ाइन है। आप इस डिज़ाइन को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।